नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फिर से अपने प्यानी चलें नर्सिंग फिलोब में। दोस्तों टाटा मेमुरुयल सेंट्र। टाटा मेमुरियल होसपिटल परेल बुंबई। दोस्तों वैकेंसी है 11 talents 1 zam 12ala 2021. और दोस्तों ये वैकेंसी है आप लोगों के लिए। इ को सब्सक्राइब कर लीजिए इस प्रकार की मैं वेकैंसी आपके लिए लाता रहता हूं तो दोस्तों बिलकुल भी टाइम खराब नहीं करेंगे और आगे देखेंगे कि स्टाफ नर्स की कौन-कौन सी वेकैंसी है जो आपके लिए अवेलेबल है तो दोस्तों यह रिक्विर लेवल दोस्तों रहने वाला है लेवल 10 चोवन सो ग्रेड पर रहने वाला है चपन हजार सो रुपए लेवल 10 सेल प्लस अलाउसस दिये जाएंगे कम से कम सत्तर हजार रुपए करीब इसके अंदर सैलरी दी जाएगी मांगा जो गया है वो MSC नर्सिंग और BAC नर्सिंग पोस्ट BAC बेसिक नर्सिंग और जनर्रल नर्सिंग मिडवाइफरी प्लस डिपलोमा इन ओनकोलोजी नर्सिंग क्वालिफिकेशन मस्ट बी फ्रोम रिकोगनाईज युनिवरिसिटी 15 एर एक्स्पिरियंस आउट ओफ विच 10 एर शुट बी क्लिनिकल एक्स्पिरियंस इन ए हैंडेट बेड होस्पिटल प्रेफरेंस विल बी गिवन तो कंड़ेट हविं एडमिनिस्ट्रेटिव कि बात करें वो है Sbcs, Islands, Arcz, Malipur, Punjab meet पंजाब के लिए लोकेशन है इसके लाबा मर्सी की बातके नर्शी के अंदर Level 9 दी गई है ग्रेड पे अची है दोस्तो चौन सो ग्रेड पे है ऐक Ohbc की है कि है e Sea की हैओ एक Ews इसकी वेकेंसी है, तरेपन हजार सो रूपय प्लस अलाउसेस वही साथ से सतर हजार पर सेलरी बनती है, इसके अंदर एज क्राइटेरिया भी 40 साल का है दोस्तों, इसके अंदर मीनिमम्ग 12 साल का experience मांगा है बीएसी, जी एनम और प्लस 12 साल का experience इसके अंदर मांगा है, हेंडेट बेड होस्पिटल के अंदर, क्वालिफिकेशन जी एनम बीएसी है और इसके अलावा, हेपेटाइटिस बी वेक्सिनेशन टू बी कंप्लिटेड क्लिनिकल बिफोर पोस्ट बेसिक बीएसी सेल अलसो भी कंसिडर्ड, हेपेटाइट की वेकेंसी है, इसके अलावा, इसके अलावा, पचास बेड का एक साल का experience इसके अंदर मांगा है, यह आपके लिए बहुत यची पोस्ट है दोस्तों, इसके अंदर आप एलेजिबल हो सकते हैं, जी एनम बीएसी मांगी है, रेइस्टेशन किसी भी श्टेट का चलेगा, क तीनों इसके अंदर allow किये गए है location वही रहने वाली है पंजाब की next बात करते हैं level 8 की है जो grade पे है 4800 grade पे है nursing, nurses B की इसमें भी अच्छी post है judge general की 5 OBC की, 4 SC की 2 HT की, 3 OBC की EWS की, इसके अंदर 6 साल का clinical experience मांगा गया है इसके अंदर GNM, BSC और post BSC तीनों allowed किये गए है और कहीं का भी registration आपका हो वो आपका allow किया जाएगा All India students can apply दोस्तों पूरा PDF आप पढ़ लीजिएगा इसके अंदर जो आपके लिए man-man चीज़े है मैंने आपको बता दी है, post की सारी details बता दी है, application fees जो रखी गई है वो रखी गई है 300 रूपे इसके अलावा अगर हम बात करें benefits सारे allowances दिये जाएगी training development का course करवा जाएगा medical facilities दिये जाएगी accommodation दिये जाएगा retirement benefits दिये जाएगे सारी आपको इसके अंदर facilities मिलने वाली है इसके अंदर transfer की जो सुविता है वो 5 साल तक की है 5 साल अगर आप कहीं काम कर लेते हैं उसके बाद में आपको transfer कर दिया जाता है दोस्तों पूरा ये आपको PDF चाहिए हमारा telegram group join कर लीजिए description box के अंदर आपको उसका link मिल जाएगा ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए थैंक यू